हिलो फ्रेंड्स, रेजपी जहबन में आपका स्वागत है। आज हम कच्चे आलू से नास्ता बनाएंगे। बहुत ही आसान होता है और खाने में तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी होता है। जब भी आपको कुछ खाना हो तो आप दो आलू से तुरंत नास्ता बना कर तयार कर सकते हैं तो चलिए इस रेस्पी को बनाना सुरू करते हैं कच्ची आलू का नास्ता बनाने के लिए मैंने यहां दो छीले हुए आलू लिया है अब हम इसे ग्रेटर से ग्रेट करेंगे यह देखिए दोनों आलू ग्रेट कर लिया है अब इसे एक बोल में डाल देंगे अब इसमें पाने डाल देंगे और दो तीन बार ग्रेट क्यूए आलू को अच्छी तरह से धोएंगे इसे अच्छी तरह से धोने के बार छन्नी से छान लेंगे जिससे सारा पाने निकल जाए आलू का पाने निकल गया है अब हम इसे बोल में डाल देंगे इसमें बारिक कटा हुआ हरी धनिया डाल देंगे थोड़ा सा दो से तीन हरी मिर्च बारिक कटा हुआ डाल देंगे आधा चमच हल्दी पाउडर डाल देंगे एक छोटा चमच गरम मसाला डाल देंगे स्वाद अंसा नमक डालेंगे आधा कप मैदा डाल कर मिलाएंगे यह अच्छी तरह से मिल गया है अब इसमें आधा सिमला मिर्च छोटे पीस में कटा हुआ डाल कर इसे भी मिला लेंगे अब हाथ में थोड़ा सा मिक्ष्चर को लेंगे अब चलते हैं इसी तलने की प्रोसेस में यहाँ पर मैंने तेल पहले से रखा हुआ है गरम होने के लिए अब इसमें चप्टा करके डाल देंगे यह देखिए मैंने यह चार डाल दिया है आप चाहे तो इसमें एक साथ और भी डाल सकते हैं गैस का फ्लेम लो कर देंगे जब यह नीचे से सिख जाएगा तब इसे पलट देंगे अब यह नीचे से सिख गया है इसे पलट देंगे और इसी तरह से पलट पलट कर अच्छी तरह से फ्राई करेंगे हम इसे low flame पर ही fry करेंगे नहीं तो अंदर से आलू और मैदा दुनों कच्चा रह जाएगा अभी अच्छी तरह से fry हो गया है ये देखिए कितना क्रिस्पी दिख रहा है अब हम इसे निकाल लेंगे बहुत ही चटपटा और क्रिस्पी आलू का स्नेक्स या टिक्की बन कर तयार है आप इसे साम की चाय के साथ बना कर सौस या चटनी या किसी भी चीज के साथ खा सकते हैं अगर आपको रिस्पी पसंद आए तो प्लीस मेरे वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू